हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी कैसे मेरे नए वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं स्टूडेंट बोर्ड परीक्षा 2024 में मैथमेटिक्स की copy किस प्रकार से board exam me लीक है। स्टूडेंट, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो आपकी board exam ki copy होती है यह आपकी नॉर्मल वाली copy थोड़ी सी चौड़ी होती है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले स्टूडेंट आपको करना है कि लेफ्ट साइड में इस प्रकार से आपको लाइनिंग कर लेना है, ब्लैक पेन से लाइनिंग आपको करना है। स्टूडेंट, आप सभी को पता होगा कि आप सभी का जो खंड अ आता है, यानी कि सबसे पहला खंड जो होता है उसमें 20 बहुविकल्पी क्वेश्चंस होते हैं, यानी कि एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन होते हैं जिनका आंसर आपको ओएमआर सीट पे देना होता है। उसके बाद स्टूडेंट जो आपके खंड ब में जितने भी सारे क्वेश्चन होते हैं उनको क्या करना होता है, इस copy पे हल करना होता है आपको। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको डाल लेना है इस प्रकार से खंड ब। खंड ब डालने के बाद आपको क्या करना है स्टूडेंट, आपको जो भी क्वेश्चन सही तरीके से आ रहा हो वही क्वेश्चन आपको क्या करना है, वही क्वेश्चन से आपको शुरुआत करना है। जैसे कि स्टूडेंट मान लीजिए आपके क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आपको उत्तर आ रहा है, तो आपको इस प्रकार से लिखना है प्रश्नोत्तर संख्या एक। प्रश्नोत्तर संख्या एक, यदि इसमें आपको ख वाला क्वेश्चन आ रहा है तो इस प्रकार से लिखेंगे ख। उसके बाद यहाँ पे ब्लैक पेन से हेडिंग डालेंगे हल। उसके बाद स्टूडेंट आप यहाँ पे लिखेंगे। तो इस प्रकार से क्या करेंगे, आप क्वेश्चन को हल करना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से जैसे आपने यहाँ पे इस प्रकार से लिख लिया, आपको क्या करना है, एकदम साफ सुथरी राइटिंग में लिखना है। उसके बाद आपको किस प्रकार से लिखना है स्टूडेंट, उसके बाद आपको लाइन वाइज लाइन एकदम लिखते चले आना है। मान लीजिए दो समीकरण दिया उसको हल करना है तो इस प्रकार से, अब इस प्रकार से आप लिखेंगे तो यहाँ पे जैसे कि x का मान आ गया x बराबर वन, तो इसको क्या करना है आपको x और y का मान यहाँ पे आपने निकाल लिया, तो इसको क्या करना है, इसको ब्लैक में से लिख देना है x बराबर वन y बराबर थ्री, यह आपका क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा। अब उसके बाद स्टूडेंट हम देखते हैं दूसरा वाला क्वेश्चन। जैसे कि मान लीजिए दूसरे वाले क्वेश्चन में हमें पहला और दूसरा दो इक्वेशन दिया है, यहाँ से हमें सॉल्व करके ए और बी का मान याद करना है। तो यहाँ से इस प्रकार से आपको लिखना है प्रश्नोत्तर संख्या दो, और मान लीजिए यह घ है, दूसरे का घ, तो इस प्रकार से लिखेंगे हल। उसके बाद इसको लिख लेंगे जो दिया गया है आपके क्वेश्चन में, पहला दूसरा समीकरण इस प्रकार से मान लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, इसको हल करेंगे। तो हल करेंगे इस प्रकार से, आप देख रहे हैं आपको लाइन वाइज लाइन एकदम इस प्रकार से सही तरीके से लिखना है। उसके बाद आगे देखते हैं किस प्रकार से इसको हल किए हैं। तो आगे आप देख सकते हैं जब समीकरण एक समीकरण दो को हल किया गया है तो ए का मान यहाँ से पैंतालीस आ गया है। उसके बाद इसी प्रकार से जब हम आगे सॉल्व करेंगे तो बी का मान यहाँ पे पंद्रह आ गया है। तो आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से ब्लैक पेन से हमने यहाँ पे लिख दिया है ए बराबर पैंतालीस, बी बराबर पंद्रह, यह आपका फाइनल क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, जो भी फाइनल आंसर आएंगे आपको ए और बी इस प्रकार से करके लिख देना है स्टूडेंट। अब हम आगे देखते हैं स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर थर्ड। यदि क्वेश्चन नंबर थर्ड को आप हल कर रहे हैं तो इस प्रकार से लिखेंगे प्रश्नोत्तर संख्या तीन हल, इस प्रकार से करके आप लिखेंगे। तो सपोज करिए यहाँ पे आपने भिन्न मान लिया, माना भिन्न बराबर एक्स बटे वाई मान लिया इस प्रकार से। उसके बाद प्रश्न के अकॉर्डिंग आप क्या करेंगे, सॉल्व करते जाएंगे जिस प्रकार से आपको क्वेश्चन दिया गया होगा। तो उसके बाद स्टूडेंट आगे देखते हैं, तो आगे आप इस प्रकार से यहाँ पे सॉल्व करते जाएंगे। सॉल्व करने के बाद इस प्रकार से फाइनल, यानी आप क्या करेंगे स्टेप बाय स्टेप एकदम सॉल्व करते जाएंगे, वह भी सही तरीके से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि x का मान कितना आया जीरो, और यहाँ पे आप देख सकते हैं y का मान जीरो, अतः वह भी जीरो बटे जीरो होगा। इस प्रकार से क्या करना है स्टूडेंट, आपको सही तरीके से board exam me मैथमेटिक्स ki copy लिखनी है। यदि आप सही तरीके से कॉपी लिखते हैं तो board exam में डेफिनेटली आपके अच्छे नंबर आएंगे। सो स्टूडेंट, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहें।